हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आप सभी का Fan Theory Friday के एपिसोड नंबर वन में। तो आप सभी को मैं बताना चाहूँगा कि अब से मैं अपने चैनल पर एक सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहा हूँ Fan Theory Friday, जहाँ पर हम आने वाली मूवीज़ एंड सीरीज़ से रिलेटेड कुछ फ़ैन थ्योरीज को डिस्कस किया करेंगे। तो आज हम बात करने वाले हैं MCU की अपकमिंग मूवी Armor Wars के बारे में, जहां हम Ultron के रिटर्न से लेकर rdj तक कुछ बड़ी बड़ी फ़ैन थ्योरीज को डिस्कस करेंगे। पर उससे पहले मैं आप सभी को thank you बोलना चाहूँगा क्योंकि हमने अपने इस चैनल पर वन के सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर लिए हैं, तो आप सभी को बहुत बहुत thank you. Video में आगे बढ़ते हैं। मेरा नाम है मानस, मैं हूं America Ka dalal. चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
America Ka dalal.
तो अभी कुछ समय पहले ऐसा सुनने में आया था कि Ultron के जो वॉइस आर्टिस्ट हैं जेम्स स्पेडर्स, वो marvel में रिटर्न कर रहे हैं। तो इसका मतलब यह है कि Ultron भी हमें MCU में दिख सकता है और काफ़ी सारे सोर्सेज ने इस बात को कंफर्म भी किया है, पर ऑफिशियली अभी कोई न्यूज़ नहीं आई है। तो Ultron हमें Armor Wars मूवी में दिखेगा और हाल ही में रिलीज होने वाली सीक्रेट इन्वेजन और iron heart armor wars movie के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रोजेक्ट है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि Ultron MCU में कैसे वापस आएगा, क्योंकि वो तो एज ऑफ Ultron में मर गया था। तो देखो, सोर्सेज से ऐसा पता चला कि Armor Wars मूवी के main villain department of damage control होंगे। तो आपने स्पाइडरमैन नो वे होम और मिस marvel में देखा ही होगा, जो कि Ultron को वापस लाने के लिए जिम्मेदार होंगे। तो देखो, मेरी जो फ़ैन थ्योरी ये है कि जो सीक्रेट इन्वेजन है वो Armor Wars मूवी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो शायद से ऐसा हो सकता है कि जो स्क्रल्स हैं वो अर्थ को इन्वेड करना चाहते हैं, पर सीक्रेट इन्वेजन में वो ऐसा नहीं कर पाएंगे। इसलिए Armor Wars में वो अपना भेस बदलकर डिपार्टमेंट ऑफ डैमेज कंट्रोल का सहारा लेंगे और Ultron को वापस लाएंगे ताकि Ultron उनका बचा हुआ काम पूरा कर सके। वेल, ये तो मेरी थ्योरी है। दूसरी थ्योरी ये है कि जैसा कि हम सभी जानते हैं कि एवेंजर्स की जो भी लड़ाई होती है उसके बाद डिपार्टमेंट ऑफ डैमेज कंट्रोल सारी इन्वेस्टिगेशन करता है और सभी कचरे को साफ करता है। तो नो डाउट सुकोविया बैटल में भी डिपार्टमेंट ऑफ डैमेज कंट्रोल का इन्वॉल्वमेंट रहा होगा और उनके पास डेड Ultron बॉट्स भी होंगे ही। तो ऐसा हो सकता है कि डिपार्टमेंट ऑफ डैमेज कंट्रोल के एजेंट्स, एजेंट क्लैरी या फिर एजेंट सैडी, जिनको हमने मिस marvel और स्पाइडरमैन नो वे होम में देखा ही था, वो या उनकी टीम में से कोई मेंबर Ultron को वापस लाने के लिए जिम्मेदार हो सकता है। वैसे मेरा शक तो एजेंट डेवियर पर ही जा रहा है, क्योंकि मिस marvel में हम उसकी हरकतें देख चुके हैं। खैर, ये बात तो है कि Ultron MCU में रिटर्न कैसे करेगा, पर आखिर इस सब में iron heart कहाँ फिट होती है, क्योंकि इस मूवी में iron heart का भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल होगा। तो देखो, जैसे एवेंजर्स एज ऑफ Ultron में एवेंजर्स को विजन की ज़रूरत पड़ी थी Ultron को हराने के लिए, क्योंकि विजन ने ही Ultron को इंटरनेट से डिलीट किया था, यानी एक एआई को हराने के लिए एआई की ही ज़रूरत पड़ेगी। पर अभी MCU में विजन नहीं है, मतलब वाइट विजन है पर उसकी एग्जिस्टेंस के बारे में ज़्यादा लोगों को नहीं पता है। इसलिए war machine iron heart की मदद लेगा एक नया एआई बनाने के लिए, और ये प्रॉबेबली Tony stark का एआई हो सकता है। और कॉमिक्स में भी iron heart ऐसा कर चुकी है जहां वो Tony stark का एक एआई बनाती है अपने मेंटर के तौर पर,
यानी Tony stark का एआई Ultron को हराने की एक मेन की है।
और Ultron का वापस आना, स्टार टेक का गलत हाथों में जाना, इतना सब कुछ हो रहा है, तब war machine, iron heart और Tony stark का एआई मिलकर इन सब चीज़ों से डील करेंगे। लेकिन हाल ही में marvel के वाइस प्रेसिडेंट ने बताया था कि rdj किसी भी प्रोजेक्ट के लिए रिटर्न नहीं कर रहे हैं। तो मुझे लगता है कि ये एक मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है मूवी की हाइप बढ़ाने के लिए, जैसा कि एंड्रू गारफील्ड ने किया था स्पाइडरमैन नो वे होम के टाइम। उसके बाद हम सभी जानते हैं कि मूवी कितनी औसम थी। ऐसा ही कुछ शायद marvel वाले Armor Wars के साथ करना चाह रहे हैं ताकि मूवी की हाइप बिल्ड हो सके। और अगर आपको याद हो तो Armor Wars पहले एक सीरीज़ होने वाली थी, पर बाद में इसे एक मूवी में कन्वर्ट कर दिया गया। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि Ultron, Tony Stark as AI जैसे बड़े बड़े कैरेक्टर्स को सीरीज में दिखाना इन कैरेक्टर के साथ प्रॉपर जस्टिस नहीं होता। और rdj, Ultron ये ऐसे एक्टर और कैरेक्टर्स को वापस ऑन स्क्रीन दिखाना marvel के लिए भी बिजनेस पर्सपेक्टिव से बहुत फ़ायदे की डील है। और साथ ही साथ marvel को फिर से शाइन करने का एक और मौका मिल पाएगा। पहले मैं इस मूवी के लिए एक्साइटेड नहीं था, पर अब मैं Armor Wars के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। और जितनी भी थ्योरीज को आज हमने डिस्कस किया है, अगर इनमें से कुछ भी सच हो जाता है तो हम कह सकते हैं कि हमने मूवी को 60% डिकोड तो कर ही लिया है। बस अब marvel को ज़रूरत है एक अच्छी स्टोरी की, उसके बाद बूम, ये मूवी सुपर हिट है। तो गाइस ये था आज का हमारा वीडियो जहां पर हमने Armor Wars मूवी से रिलेटेड कुछ फैन थ्योरीज को डिस्कस किया। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करना, एंड अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ना तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना यार। और अगर आपके पास भी किसी अपकमिंग मूवी या सीरीज से रिलेटेड कोई Fan Theory है तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना, हम उसे अगले एपिसोड में ज़रूर से कवर करेंगे। और जिसकी भी Fan Theory अच्छी होगी हम उसे शाउट आउट भी देंगे। marvel ने कौन कौन से विलन वेस्ट किए हैं वो वाली वीडियो देखने के लिए लेफ्ट में क्लिक करें, एंड अगर आपको कैंग के 5 स्ट्रॉन्गेस्ट वर्जन्स के बारे में जानना है तो उस वीडियो के लिए राइट में क्लिक करें।
धन्यवाद।